Hello everyone, Versatile Nature channel में आपका हार्दिक स्वागत है। Happy Sunday to all of you. आज सुबह सुबह देखिए बहुत अच्छी बारिश हो रही थी, तो वो मैंने पूरे गार्डन में जो बारिश हो रही है वो कैमरे में कैप्चर की है। आप देख सकते हैं सारे जो प्लांट्स हैं वो पूरे बारिश में बहुत अच्छे से खिल रहे हैं और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी चल रही है। ये आप देख सकते हैं जो हिबिस्कस का प्लांट है इसमें बहुत सारे फ्लावर्स आए हुए हैं और मैंने काउंट किए इसमें एट फ्लावर्स जो हैं आज आए हुए हैं और daily eight to ten flowers जो है रहते ही हैं। और इस तरीके से जो फ्लावर का पूरा प्लांट है भरा रहता है ये हिबिस्कस का ऑरेंज वाला। और बाकी सारे प्लांट्स में हिबिस्कस रहते हैं, पिंक वाले में भी बहुत सारे हिबिस्कस एक साथ आ जाते हैं। ये देखिए सात से आठ फ्लावर्स इसमें भी डेली आ रहे हैं और पारिजात में भी सुबह सुबह बहुत सारे फ्लावर्स मिलते हैं और वो नीचे गिर जाते हैं पारिजात के फ्लावर्स। और देखिए बोगनवेलिया के जो बंच है वो अब पुराना हो गया है थोड़ा। और यहाँ पे ये जो वेरीगेटेड बोगनवेलिया है ये भी देखिए बारिश में पूरा भीग गया है। और ये बारिश से पहले का है थोड़ा सा व्यू। और ये देखिए ये जो विनका के प्लांट्स है, हाइब्रिड विनका, इनमें भी थोड़े से पानी की थोड़ी थोड़ी बूंदें इस पर गिर गई है, तो मैंने इसे साइड में कर दिया है। इन पर ज़्यादा पानी नहीं गिरना चाहिए बारिश का, तो ये थोड़ा साइड में रखे हुए हैं। और यहाँ पे देखिए इनमें बहुत अच्छी और हैवी फ्लावरिंग हो रही है अभी विनका में, और बहुत ज़्यादा सुंदर से इसके फ्लावर्स होते हैं। हाइब्रिड विनका है ये सारी। तो अभी बारिश का मौसम है तो यही आपको ध्यान रखना है कि जिन प्लांट्स को बहुत ज़्यादा पानी पसंद नहीं है उन प्लांट्स को आप इंडोर प्लांट्स के साथ भी रख सकते हैं थोड़े टाइम के लिए, और नहीं तो आप ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पर डायरेक्ट उनको उन पर पानी ना गिरे और गमले में ज़्यादा पानी ना भरे, नहीं तो प्लांट्स में गलन की समस्या हो सकती है। और यहाँ पे ये आप देख सकते हैं मिनी चांदनी जो है बहुत अच्छे से इसमें भी फ्लावरिंग हो रही है। और यहाँ पे ये हिबिस्कस जो है बहुत अच्छे से अभी ग्रो हो रहा है और इस वाले हिबिस्कस में देखिए बहुत अच्छे से अभी यहाँ पे फ्लावरिंग एक तो हो चुकी है और दूसरी चल रही है। जैसे ही जो डेड हेडिंग होती है प्लांट्स में वो करती हूँ तो मैं डेड हेडिंग के जितने भी फ्लावर्स निकलते हैं वो सारे उन्हीं गमलों में डाल देती हूँ, तो उन्हीं में वापस वो आगे का जो उनका प्रोसेस होता है वो होता रहता है और खाद बन जाती है। और देखिए मैं ये सारे जो पुराने फ्लावर्स हैं इन्हीं में डाल रही हूँ, क्योंकि इधर उधर डालने से फिर कचरा हो जाता है और पुराने जो फ्लावर्स हैं वो पैरों में आते हैं, तो गमलों में ही डाल सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे पर्सलेन, और बोगनवेलिया में देखिए ऑरेंज वाले में बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग हो रही है और पिंक वाले जो हिबिस्कस है इनमें भी बंच में देखिए फ्लावरिंग होती रहती है। तो बारिश के मौसम में और इन जो परमानेंट प्लांट्स होते हैं इनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन इंडोर प्लांट्स जो हैं वो सारे मैंने अलग रखे हुए हैं। और यहाँ पे देखिए डबल पेटल हिबिस्कस जो है बहुत अच्छी इनमें इस बार भी फ्लावरिंग हुई है और बहुत सारे जो फ्लावर्स हैं एक साथ इनमें भी खिलते रहते हैं। उनका जो कलर है बहुत ही ज़्यादा ब्राइट रेड है और बहुत ज़्यादा अच्छी इनमें फ्लावरिंग चलती रहती है देखिए। और भी अभी इनमें तो अभी बर्ड्स आ रही है। और इनके जो पेटल्स होते हैं देखिए बहुत अच्छे भरे भरे लगते हैं। और पिंक वाले में देखिए बर्ड्स भी बहुत आ रही है और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी हो रही है। तो अभी इन सारे प्लांट्स में यही चलता रहता है। और अभी तो बारिश में ज़्यादा पानी भी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि ऑलरेडी बारिश दिन भर चलती रहती है। तो बिल्कुल भी अभी इन्हें पानी तो देना नहीं है तो केयर जो है वो थोड़ी कम हो गई है। और बस अभी तो जितने भी फ्लावर्स आते हैं उन्हें देखते रहो और प्लांट्स का बस ये ध्यान रखना है कि जिन प्लांट्स को पानी पसंद नहीं है उनमें प्लांट्स ना जाए। और ये देखिए घोंसला जो है वो भी बहुत अच्छे से अभी बना हुआ है चिड़िया का और यहाँ पे पर्सलेन और ये जो है अलमांडा है ये बेल है अलमांडा की, जो प्लांट है वो अलग है और ये वाली बेल थी और यहाँ पे ये सारे फाइकस और एलिफेंट ईयर प्लांट और छोटे छोटे प्लांट्स जो हैं वो रखे हुए हैं। विनका के भी कुछ हाइब्रिड और देसी दोनों के ही मैं सीड्स भी मैंने तैयार किए हैं, उनसे प्लांट्स बन रहे हैं। और यहाँ पे ये देखिए गुलाब और पोर्चुलाका ये सब रखे हुए हैं। तो छोटे छोटे जो विनका के प्लांट्स हैं, देसी विनका के, वो भी तैयार हो रहे हैं और हाइब्रिड के भी तैयार हो रहे हैं। और यहाँ पे मैंने चिड़िया के लिए पानी रखा हुआ है ऊपर की साइड। और यहाँ पे ये आप देख सकते हैं बेबी सनरोज़, जो कि बहुत ही अच्छा अभी देखिए भरा भरा है और यहाँ पे ये इसमें फ्लावरिंग हो रही है। और छोटे से पॉट में लगा हुआ है, लेकिन देखिए कितना अच्छा सा ग्रो हो चुका है और इसकी जो कटिंग्स है वो भी मैंने दूसरे पॉट में लगाई हुई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। और इनकी जो कटिंग्स होती है बहुत जल्दी ग्रो हो जाती है बिना किसी हार्मोन वो जो पाउडर होता है रोटेक्स हार्मोन उनके। और यहाँ पे देखिए वाइट कलर की रेन लिली आई हुई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। वाइट, पिंक और येलो भी अभी आ, कल खिला था और देखिए एक दिन में ये वापस कंप्लीट हो जाता है फ्लावर। तो येलो वाला आपके साथ शो नहीं कर पाई हूँ फ्लावर, बाकी वो भी इसमें था। और ये देखिए यहाँ पे कोचिया के सारे जो प्लांट्स हैं ये बारिश में बहुत अच्छे से नहा चुके हैं देखिए।
अब इन्हें पानी देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप ग्रो होते रहेंगे। और यहाँ पे ये देखिए क्लेमिटीज़ की जो फ्लावरिंग है बहुत अच्छे से स्टार्ट हो चुकी है और थोड़े ही टाइम में जो क्लेमिटीज़ वाइन है वो पूरी फूलों से भर जाएगी और मैं आपके साथ और भी शेयर करती रहूँगी। ये देखिए सारे जो फ्लावर्स हैं खिल रहे हैं अब धीरे धीरे और इसमें फ्लावरिंग होने में बहुत टाइम लगा है, बहुत वेट कराया है क्लेमिटीज़ वाइन ने फ्लावरिंग करने में। और क्योंकि पूरा जो प्लांट था वो मैच्योर नहीं था, वो ग्रो हो रहा था और ग्रो होने के बाद में आप देख सकते हैं बहुत अच्छी अभी बर्ड्स भी आई है और फ्लावरिंग भी हुई है। और यहाँ पे ये मिनी एक्सोरा और ये जैस्मिन है, इसमें भी देखिए बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है। और ये बिगोनिया बिगोनिया को भी ऐसी जगह रख रखा है जहाँ पर इस पर डायरेक्ट बारिश का पानी ना गिरे। और ये देखिए ये एक्सोरा में देखिए बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग चल रही है। एक्सोरा में भी जो बंच एक साथ आते हैं बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं फ्लावर्स के। और ये अलमांडा जो है ये प्लांट है। अलमांडा में जो प्लांट वैरायटी आती है उसमें ये येलो कलर के फ्लावर्स आ रहे हैं। और एक जो बेल होती है वो अभी मैंने आपको बताई थी, छोटा सा प्लांट है, उसमें भी येलो कलर के फ्लावर्स आते हैं। तो ये दोनों ही ऑप्शन होते हैं, प्लांट भी लगा सकते हैं और अलमांडा की बेल आती है वो भी लगा सकते हैं। और ये जो प्लांट है ये पायल बुशी बोलते हैं, ये डेकोरेशन में बहुत अच्छी लगती है। इसकी जो पत्तियाँ होती है बहुत ज़्यादा सुंदर होती है, बहुत जल्दी ग्रो हो जाता है। और ये इंडियन बोरेक्स है और ये कैलेंचू का प्लांट है जो कि अभी विंटर्स के लिए रखा हुआ है। अब इसमें विंटर्स आते आते इसमें फ्लावरिंग होगी, तो अभी तो ये ग्रो हो रहा है। यहाँ पे ये सारे क्रोटॉन्स और बारिश बहुत अच्छी है इसलिए थोड़ा सा जो बैकग्राउंड है उसमें बारिश दिख रही होगी आपको। और यहाँ पे देखिए ये पान की बेल है। पान की बेल जो है पहले तो मुझे लगा था कि ये प्लांट पता नहीं ग्रो होगा या नहीं होगा, देखिए, बट अभी जो है बहुत अच्छे से इसमें पत्तियाँ आ रही है और बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्रो हो चुका है। और इसके लिए यहाँ पे पूरा एक बड़ा गमला दिया हुआ है मैंने। और ये देखिए मनी प्लांट है और ये भी मैंने कटिंग से ग्रो की थी, तो अभी बहुत अच्छे से ग्रो हो चुकी है। दो तीन साल बाद जो मनी प्लांट होती है बहुत ज़्यादा हैवी ग्रोथ हो, हो जाती है उसमें, तो अभी इसमें ग्रोथ चल रही है। और यहाँ पे ये पेंटास और ये सारे जो है देसी विनका और ये बारिश से देखिए ऐसे हो गए हैं। और यहाँ पे ये अरेलिया के प्लांट्स है और ये मिनी अरेलिया है जो कि ये देखिए बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है ये भी। और यहाँ पे ये मिर्च का प्लांट है और ये जो अलग टाइप की मिर्च आती है उस टाइप में है। और देखिए छोटा सा प्लांट है लेकिन कितनी सारी मिर्च इसमें लग रही है।
और बहुत सारे मिर्च के प्लांट हैं, उनमें मिर्च और लग रही है, लेकिन ये जो प्लांट है, इसकी ये जो मिर्च है वो थोड़ी डिफरेंट थी, इसलिए आपके साथ ये शेयर कर रही हूँ। और वेजिटेबल गार्डन में भिंडी और करेला और जितनी भी सब्ज़ियाँ होती हैं, स्पॉन्ज गॉड, गिलकी तरोई तो ये सारी जो है सब्ज़ियाँ भी लग रही है। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये केले का पेड़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो चुका है अभी। और यहाँ पे ये नींबू और एकेलिफा और यहाँ पे ये रेलवे क्रिपर के कुछ फ्लावर्स लग रहे हैं। रेलवे क्रिपर देखिए बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग हो रही है अभी। और साल्विया में भी आप देख सकते हैं, मुझे लगा था साल्विया का जो प्लांट है वो बारिश तक मर जाएगा, लेकिन उसमें कुछ नहीं हुआ है। अभी भी बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग चल रही है और ग्रो भी हो रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मॉर्निंग ग्लोरी बहुत अच्छे से इसमें भी फ्लावरिंग हो रही है। और मॉर्निंग ग्लोरी जो है अब ग्रुपिंग में फ्लावरिंग करने लगा है और बहुत अच्छी इसमें फ्लावरिंग चल रही है। पुरानी पत्तियाँ जो होती है वो येलो हो जाती है, वो मैं हटाती रहती हूँ। और यहाँ पे ये देखिए हटजोड़ प्लांट जो है वो देखिए बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्रो हो चुका है और पूरी ये बेल बन चुका है। तो ये आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं यहाँ पे। और ये साल्विया प्लांट में देखिए फ्लावरिंग है और ये देसी कैलेंचो और ये टेंगल हट की कटिंग मैंने लगा रखी है यहाँ पे। और ये जो है ये वॉल पेंटिंग मैंने ही की थी और आपके साथ शेयर भी की थी। और ये जो वॉल पेंटिंग है बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और ये देखिए टॉय जो है वो मैंने अपने गार्डन में रख लगा रखा है। और बस आज यही सारा Update आपके साथ शेयर किया है। ज़्यादा बारिश में मैंने कुछ Update नहीं किया है। इंडोर प्लांट्स जो है वो मैंने अलग सेक्शन बनाया हुआ है, वहाँ रखे हुए हैं। और जो आउटडोर प्लांट्स है वो अलग रखे हुए हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। Thank you.